राजसान के मुख्य मंत्री पद पर कौन बैठेगा इस पर महर लग गई है राजनिती के जादुगर बह जाने वाले अशोग गहलो तीसरी बार प्रदेश की कमान समालेंगे परिवक्षक केसी वेनी वोपाल ने कौंगरेस मुख्याले में आउजित प्रेसवारता में यह जानकारी दी उन्होंने बताया कि कौंगरेस अद्धिक्ष राहुल रांदी नहया ने लिया है कि अशोग गहलो तराजसान के मुख्य मंत्री और सचिन पाइलेट उप मुख्य म बंद कर दिया जिसे हम फिर सही शुरू करेंगे उन्हों कोई कमी नहीं रखी सही करने में यह बात में करना चाहता हूँ और होसे लाबू किया जाएगा और किसको मालूम था कि दो दो करोड़ बदी बन जाएंगे लेकिन मैं सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्हों ने यह चुनाव किया है अशोग घिलो जी को मुखमंत्री बनाया है परदेश का मैं उनको बहुत मुबारक बात देना चाहता हूँ और मुझे लगता है कि परदेश में जो जनादेश पब्लिक ने दिया है राजस्थान, चक्तिजगर्ण, मद्द परदेश ये तीनों चुनाव इस देश की राजनीती को बदलने वाले चुनाव थे इस परदेश में राजस्थान में प्रगती, शान्ती, भाईचारा, नौजवानों के लिए अवसर, किसानों को आर्ठिक संकट से मुक्ती, इन तमाभ मुद्दों पर जनता ने महर लगाई है और ये तीनों राज्यों में जो परणाम आये हैं, ये देश को संतोष देने वाले परणाम हैं, बहुत से लोग जो आशावान थे और ऐसे लोग जो आशाखो चुके थे, दोनों में परिवर्तन आया है, लोगों को अब उम्मीद है कि 2019 के अंदर बहुत बहुतर बहुमत लेकर कॉंग्रेस और यूपी ए केंद में सरकार बनाएगी, उनके मनुबल परस्त होने का मुख्य कारण ये है कि राहुल गांदी जी ने तीनों राज्यों में एक इंट्रेंच सरकार जो बीजेपी की थी, इन तीनों को बहार किया है, और मैं राजिस्थान परदेश की ज और इन चुनावों के बाद आज जो अफसर मिला है काम करने का, मैं समझता हो कि हमारे लिए बड़ा सोभागे वाला है, मुझे जब भी मौका मिला चाहे वो सांचत के रूप में हो, चाहे केंद के मंतरी के रूप में हो, चाहे परदेश अर्दिक्ष कॉंग्रेस पार्टी विकास के मुद्दे और जन सेवा के भावना से काम किया है, तो मैं अपना बड़ा सोभागे समझता हूँ कि पांच साल की जो महनत करी हम सब कारेकरताओं ने और जनता ने उसका बहतर परणाम आया है, एक अच्छी जवाब देई, सपष्ट, इमानदार विकास की तरफ के तरीके से लागू करेंगे, ये मैंडेट राहूल गांदी जी ने दिया है, हमको और अच्छो गलोट जी को, और ये चुनाव में जो परणाम आये हैं, बहुत से लोग, भीजेपी बोलती थी, एक 110 सी जीत कराएंगे, लेकिन आपने देखा होगा, कि इसमें मेरा और अच् संग्ठन बनकर अबरा है तीनों राज्यों के अंदर, और राहूल जी के नेत्रित में, तमाम सेयोगी दलों के नेत्रित में, राजस्थान में बहुमत पाने के बावजूद भी, हमने तमाम जो छेत्री दल या छोटे दल हैं, उनका समर्थन प्राप्त किया है, निर्दलि स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें, साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यहाँ न्यूज आपको कैसी लगी? इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें